तो आरेसे लिमानी जो सोई इल मेटाल मैं वोई असरकांडों वोई अर्मांडों प्लान सोलो कुंपेंसालो से असे लिरेल पुल्सो नमश्कार दोस्तों मैं होमन आप देख रहे हैं चेक स्वामी और मैं बना रहा हूं साड़े नौवजे वीडियो क्योंकि कल है पंजाब बंद और शायद इंटरनेट होने वाला है बंद तो मेरे को अभी वीडियो बनानी पड़ेगी एडिट करनी पड़ेगी और अप्लोड यहां पर दिखने वाला है और यहां पर टार्गेट करने वाला है वन प्लस फाइल टी जैसे फोन को और डेफिनिटी इस पोन्स के स्पेसिफिकेशन स्कावपी अचे हैं और मैं आपको बताने वाला हूं तो चलिए यहां पर शुरू करते हैं और यहां पर जो पहली चीज अगर आप मैं आपको 3D रेंडर्स दिखाऊंगी वह जो आपको स्क्रीन पर गूमने वाली है तो बैए 3D रेंडर्स के साफ़से अगर आप फोन को देखेंगे आपके सुंदर रग रहा है जो डिजाइन पर शुरू करते हैं और यहां पर कोई नौच नहीं यूज करते हैं और यहां पर उपर की साइड पर एक सेल्फी कैमरा और नीचे मोटरोला की ब्रैंडिंग में देख रही है तो फोन काफी सुंदर है पर फोन को अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत जादा स्लीक है भीया बहुत जादा स्लिम है फोन बहुत ही सुंदर लग रहा है इतना स्लिम है कि हेड़फोन जैक लगाने की जगा नहीं बची इस पोन में आपको हेडफोन जैक बिलकुल भी नहीं देखने हो मिलने नीचे के साइड आपको USB Type-C देखने को मिलने वाली है, उपर की साइड एक microphone देखने को मिलने वाला है, और भाया इस looks के बीच में आपको कहीं पे fingerprint scanner की position नहीं देख रही, क्योंकि fingerprint scanner जो है वो छुपाया गया है, home button में और home button है side पे, right side पे जो home button होता है, जो power button होता है, उसी में embedded है fingerprint scanner, तो यह एक बहुत ही अच्छी बात है, यहाँ पे sony की तरह एक चीज लाए गया है, sony में जैसे कि आपको side पे fingerprint scanner देखने को मिलता था, वैसे ही यहाँ पे moto की Z3 play में आपको देखने मिल जाएगा, हाँ fingerprint scanner को भूल जाना हो है, और सिरफ face unlock को ले आना, इससे moto की branding दे रही है, वो काफिस सुन्दर देख रही है, अब यहाँ पे यार अगर hardware की बात की जाए, तो snapdragon का 636 में हो सकता है, दो variant होंगे 4GB, 32GB और 6GB और 64GB, तो यह दो variant हो सकते है, दोनों की लग-लग pricing होगी, आपको choose करना होगा अपने budget के साब से, अपनी need के साब से, अब परचल केतना होते हैं, अभी नहीं पता चला है, जो 8 Megapixel है, उसका भी पता नहीं चला है, यह wide angle होगा, Moto X4 की तरह, यहाँ पर इसमें portrait mode देखने को मिल सकता है, जैसे की Redmi Note 5 Pro में देखने को मिलता है, अब यहाँ पर बैया, अगर और तीचे चले, USB Type-C में आपको बता दी ह है, बड़ यहाँ पर यह नहीं पता चला है, कि battery size केता होता है, तो यह देखने वाली बात होगी, headphone jack नहीं मिल रहा है, वो में आपको बताया, and also यार, मतलब इसमें यह पता चला है, कि phone जो है, stock android ही आएगा, आपको तो पता है, motorola के phone stock android आते है, smooth experience होता है, यह एक अच्छ 40 है, अब यहाँ पर प्राइजिंग की बात कर लेता है, जो प्राइजिंग यहाँ सुनने में आई है, वो है 32,000 के आसपास, अगर इसके साफ से देखा जाए, तो competition में OnePlus 5T बैटा है, Snapdragon 835 लेके, Nokia 8 है, Snapdragon 835 लेके, Honor View 10 है, जिसमें आपको Honor, यहाँ वावे का अपना flagship processor देखन मिल जाता है, और भी काफी phones है, यहाँ पर Mi Mix 2S है, जो कि flagship grade processor के साथ, यहाँ पर बैठे हुए, बट यहाँ पर Moto क्या कर रहा है, Moto Z3 Play लेकर आता है, Snapdragon 636 के साथ, और यह Snapdragon 636 आपको एक 14,000 के phone में भी देखने हो मिल जाता है, जो कि Redmi Note 5 Pro है, अब इसे compare कर सकते हो, फोन में कौ अब प्रसेसर लगा है, किस price पर आ रहा है, 32,000 के साथ से, तो काफी जादा over price लाँ में लग रहा है, अगर आप देखों कि Moto Z2 Play जब आया था, वो भी यार Snapdragon 626 तो तो यहाँ पर definitely Z3 Play का थोड़ा यहाँ पर जादे ही आएगा, और जो 32,000 है, वो competition के साथ से बहुत जादा है, यह OnePlus को कितना ज़ादा competition दे बाएगा, I don't know, अब बात करते है, 14,000 में अगर आपको Snapdragon 636 मिल जाता है Redmi Note 5 Pro के साथ, एक अची बैटरी, quick charging, एक अची display, एक अच्छा camera package, तो आप क्यों इतने पैसे कर्श के Moto Z3 Play के साथ जाएंगे, definitely build quality इसकी और जो looks है, वो जादा बढ़ applications है, और Nokia 7 Plus में आने वाला है Snapdragon 660, और सब कुछ बढ़िया है, camera भी बढ़िया है, battery भी बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है, तो हम क्यों ना 23,000 वो अलब phone ले, इससे 32,000 की जगा, बाकि आप ऐसा करो अपनी जो जितनी जो भी आपकी राय है, आप क्या सोचते हो कि Moto ने क आप राइजियम की की है, उससे साफ से फोन की ता अच्छा है, फोन आपको पसंद आया है, या फिन नहीं आया, सब कुछ नीचे कमेंट्स में डाल दो, मैं आपको देखुँगा आपके सारे जवाब, तो अभी के लिए इता ही, मैं होमन आप देख रहे हैं, चेक स्वामी टेकि गई गई